एबसे हाई फ्रेंस विल्कम टोडेश इसे सेंटर आज हम ड्रो करने वाले हैं इस वैमिद्ध जैगहन कोश्चेंज दिया है कि ड्रो एनन गालोड आफ एगजागहन 25 एमेंव साइट्स हम शुरू करते हैं सबसे पहले साइट तो हमने 25 mm का एक एस्टेट लाइन ड्रो कर लिया है अब हम 25 mm का एक डिस्टेंस मेजर कर लेंगे एसकेल से ठीक है और इस पॉइंट के लाइन के इस पॉइंट से एक आर्क लगाएंगे और ठीक इधर से इस पॉइंट पर शेक आर्क लगाएंगे अब यहाँ पर हमें इसको सेंटर मानते हुए एक सर्क्रील ड्रो करेंगे अब हम इसे जितना हम डिस्टेंस ले तो जितना डिस्टेंस ले था तो पॉइंट सॉरी 25 mm देया था उतना है डिस्टेंस हम लिए हैं और इसे डिवाइड करेंगे हैं जाग होना है तो शिक्स साइड होगा अब हम इसे मिला देंगे अब देख सकते हैं हम एक जागन बना दिये हैं अब इसका निमिल कर देते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 ठीक है हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे वह द्थ्वा ध्यान दिजेगा हम लोग 2 से 1 की ओर एक स्टेट लाइंड ड्रू करेंगे फिर उसी प्रकार 3 से 2 की ओर 4 से 3 की ओर सिमिलर्ली ठीक है तो चलिए करते हैं 1, 2,2,1,2,1,5 C प्राइंड सब्द करेंगे वह दो चनवा bağ 2,1,2,4,6 C ट्राइंगे टीक हम प्राइंड सब्द केस् आफ फिर्ट करेंगे अब क्या करेंगे ध्यान दिजीएगा ध्यान से दखेगा यह डिस्टेंस हमने लिए थेखे उसके बाद पॉइंट पॉइंट से 6 का डिस्टेंस लिए है अब इसा हम रोटेट करेंगे ठीखे रोटेट कर दीए ठीक इसे परकार point 2 से इसका नाम दे जते है p1 point 2 से p1 का distance मेजर करेंगे और rotate करेंगे ठीक है और इस point का नाम देते है p2 ठीक इसे परकार p3 से P2 का distance measure करेंगे और इसको नाम देते हैं P4, sorry P3 P4 से P3 का distance measure करेंगे और rotate करेंगे ठीक है, और इसको नाम देते हैं P4 ठीक है, इसे परकार P5 से P4 का distance measure करेंगे और line draw करेंगे line draw करेंगे, ठीक है, ये draw हो चुका है और इसका नाम देते हैं P5 अब 0.6 से P5 का distance को लेंगे लेंगे और rotate करेंगे ठीक है हमने ये कर दिया इसको नाम देते हैं P6 ठीक है, आप देख सकते हैं कि invaluable बनके त्यार हो गया है ये hexagon invaluable ठीक है अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि रोज आपको applied mechanics और AD का वीडियो लगतार मिलता है ये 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 वीडियो